नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे Acharya jagendra Mishra में। मिथुन राशि 19 मई से लेकर 22 मई 2022 तीन इच्छाएं पूरी होंगी। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं मिथुन राशि वाले जातकों के लिए 19 मई से लेकर 22 मई 2022 तक का समय कैसा रहेगा, इन चार दिनों में कौन सी वो विशेष बड़ी इच्छाएं हैं जो आपकी पूरी होने जा रही हैं। तो चलिए सबसे पहले दिन की शुरुआत करते हैं। तो देखिए, दिन की शुरुआत होगी ज्येष्ठ मास के ज्येष्ठ मास के कृष्ण पक्ष की चतुर्थी तिथि से और अंत ज्येष्ठ कृष्ण पक्ष की सप्तमी तिथि से, और चंद्रमा धनु राशि और मकर राशि में प्रवेश यानी कि गोचर करेंगे। यानी कि मिथुन राशि के जातकों चंद्रमा आपके सप्तम भाव और अष्टम भाव पर गोचर करेंगे और साथ ही साथ राहु मेष राशि, केतु तुला राशि में रहेंगे इन चार दिनों में। सूर्यदेव जो कि ग्रहों के राजा हैं, ये वृषभ राशि में रहेंगे आपके बारहवें भाव पे। मिथुन राशि के जातकों अगर देवगुरु बृहस्पति की बात करें तो आपके ये दसम भाव पे रहेंगे और तीन ग्रहों की युति बनेगी, यानी कि मंगल भी मीन राशि में रहेंगे। तो मंगल और शुक्र के साथ देवगुरु बृहस्पति की युति बनेगी तो त्रिग्रही राजयोग का निर्माण भी होगा इन चार दिनों में। शनि की बात करें तो शनिदेव यानी कि आपके कुंभ राशि यानी भाग्य भाव पे गोचर करेंगे। तो ये थी कुछ ग्रह गोचरी स्थितियाँ। अब इन्हीं के आधार पर जानेंगे कि आपके लिए यह चार दिन कैसा रहेगा। हालांकि इन चार दिनों में आपकी राशि के स्वामी बुध ग्रह सूर्यदेव के साथ बुधादित्य राजयोग का निर्माण भी करेंगे, क्योंकि वक्री अवस्था में चल रहे हैं बुधदेव। तो दोस्तों, मिथुन राशि के जातकों सबसे पहले हम बात करेंगे आपके करियर की, फिर बिजनेस व्यापार की, फिर आपका पारिवारिक जीवन कैसा रहेगा, दाम्पत्य जीवन कैसा रहेगा, आपका कारोबार कैसे रहेगा, प्रेम संबंध एजुकेशन कैसा रहेगा, लव लाइफ कैसी रहेगी, विदेश की यात्राएं, धन की स्थिति कैसी रहेगी। तो चलिए सबसे पहले बात कर लेते हैं मिथुन राशि जातकों आपके करियर और बिजनेस व्यापार की। तो देखिए, करियर में आपको उच्च पद को लेकर, प्रमोशन को लेकर पहली बड़ी इच्छाएं पूरी होंगी। यानी कि इन चार दिनों में 19 मई से लेकर 22 मई तक के दरमियान में आपको लाभ होगा। साथ ही साथ ट्रांसफ़र के योग बन रहे हैं, स्थानांतरण के योग बनेंगे, मनचाही जगह पर आपका तबादला हो सकता है। बड़े अधिकारियों से संबंध बेहतर बनाना होगा। हालांकि आपको इसमें बिजनेस व्यापार में कोई महत्वपूर्ण डील फाइनल होगी, लेकिन कहीं पर भी इन्वेस्ट ना करें, पैसे ना लगाएं, बेफालतू पैसे कहीं पर भी खर्च ना करें और किसी के कहने पर कहीं भी पैसे ना लगाएं, वरना पैसे डूब सकते हैं या फिर आपके पैसे कहीं पर फंस सकते हैं। तो मिथुन राशि के जातकों थोड़ी सी सावधानी भी बरतनी होगी। बिजनेस व्यापार में भागदौड़ ज़्यादा करनी पड़ेगी। रुका हुआ फंसा हुआ धन तभी प्राप्त होगा जब आप मेहनत करेंगे, परिश्रम करेंगे। और यहाँ पर देखा जाए तो पारिवारिक जीवन में भी कुछ महत्वपूर्ण मुद्दे सुलझ सकते हैं। खासकर पारिवारिक जीवन में अनसुलझे मुद्दे सुलझेंगे। अविवाहित जातकों के नए रिश्ते आएंगे और शादी विवाह के बंधन में बनते नजर आएंगे, यानी शुभ मंगल कार्य होंगे, धार्मिक कार्यक्रमों का आयोजन होगा इन चार दिनों में।
साथ ही साथ यहाँ पर देखा जाए तो गाड़ी वाहन का प्रयोग कम करें, वरना दुर्घटना चोट चपेट की स्थिति भी बन सकती है। अष्टम भाव पे जैसे चंद्रमा जाएंगे तो यहाँ पर आपको इक्कीस और बाईस मई के दिन विशेष सावधानी बरतनी है। हालांकि इसमें आप किसी की मदद कर सकते हैं, समाज सेवा आपके अंदर जबरदस्त रहेगा। पार्टनर में कारोबार चला रहे हैं तो यहाँ पर विशेष लाभ होगा। मिथुन राशि के जातकों, उन्नीस मई से लेकर बाईस मई तक का जो समय रहेगा, जीवन साथी से संतान को लेकर आपकी दूसरी इच्छाएं पूरी होंगी, तीसरी इच्छाएं पूरी होंगी आपको, यानी कोई इंपॉर्टेंट डील को लेकर बिजनेस व्यापार में तो तीन इच्छाएं पूरी हो रही है। संतान की तरक्की और कामयाबी से आपका मन काफ़ी प्रसन्न रहेगा और धन की स्थिति मजबूत रहेगी, कारोबार की स्थिति मजबूत रहेगी। तो कुल मिलाकर कहा जाए तो मिथुन राशि के जातकों, इन चार दिनों में आपको वैवाहिक जीवन में जो पहले उतार चढ़ाव थे वो खत्म होंगे, रिश्ते मजबूत होंगे, प्रगाढ़ता आएगी, मजबूती आएगी। प्रेम संबंधों में आपको एक दूसरे के साथ जुड़े रहेंगे, प्रेम संबंध काफ़ी मजबूत रहेंगे, मधुरता रहेगी और एक दूसरे को कुछ गिफ्ट और उपहार दे सकते हैं, घूमने फिरने जा सकते हैं। और शिक्षा के क्षेत्र में काफ़ी विशेष रहेगा, शिक्षा के स्तर काफ़ी उच्च रहेगा, बड़े संस्था में दाखिला ले सकते हैं। किसी खास रिजल्ट का इंतजार कर रहे हैं तो ये रिजल्ट आपके फेवर में आएगा। और खासकर स्वास्थ्य संबंधी परेशानियां हालांकि थोड़ी परेशान करेगी, स्वास्थ्य का विशेष रूप से ध्यान रखें, स्वास्थ्य का जितना ज़्यादा हो सके ध्यान रखें। बाहर की बिल्कुल खान पीन की चीज़ों में परहेज करें, तैलीय चीज़ें ना खाएं, गर्मियों से बचें। तो मिथुन राशि के जातकों, यहाँ पर पार्टनर में बिजनेस व्यापार कर रहे हैं तो लाभ होगा। जीवन साथी से मधुर संबंध बनेंगे, लेकिन आपसी मतभेद ना करें, ईगो ना दिखाएं, क्रोध ना करें, बस बाकी चीज़ें बेहतर होगी। विदेश की यात्राएं हो सकती है, विदेश जाने के सपने साकार हो सकते हैं, विदेश में धन की स्थिति मजबूत रहेगी, नौकरी की स्थिति काफ़ी अच्छी रहेगी और बिजनेस व्यापार से संबंधित क्षेत्रों से धन लाभ हो सकता है। धन संपत्ति स्तर में वृद्धि होगी, कारोबार में विशेष लाभ होगा। मिथुन राशि को इन चार दिनों में आप यानी कि और भी महत्वपूर्ण कारोबार का विस्तार कर सकते हैं, महत्वपूर्ण फाइनेंशियल प्लानिंग कर सकते हैं, महत्वपूर्ण निर्णय ले सकते हैं जो आपके लिए काफ़ी बेहतर होगा। तो ये था आज की इस वीडियो में मिथुन राशि वाले जातकों के लिए राशिफल, यानी कि उन्नीस मई से लेकर बाईस मई दो हज़ार बाईस तक का राशिफल, यानी कि इन चार दिनों का राशिफल। तो दोस्तों वीडियो को लाइक करिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। जय शनिदेव।